हेलो डियर लर्नर्स, आज का वीडियो है हमारा उन कैंडिडेट्स के लिए जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जो एग्जाम्स होते हैं उनकी तैयारी शुरू कर रहे हैं और इंग्लिश सब्जेक्ट को लेकर उनकी कुछ चिंताएं हैं। इंग्लिश को लेकर उनको इस तरीके के डाउट्स हैं कि तैयारी का सही तरीका क्या होता है, कैसे तैयारी करें, पहले वोकैब पढ़ें, ग्रामर पढ़ें, कहाँ से पढ़ें, क्या पढ़ें, या जो तैयारी शुरू कर चुके हैं जिनको दो तीन महीने हो चुके हैं और उनको ऐसा लगता है कि जो हम तरीका फॉलो कर रहे हैं क्या ये सही है या गलत है, क्या जिन किताबों को हम पढ़ रहे हैं ये बुक्स ही ठीक हैं या हमें कुछ और बुक्स हैं उनको फॉलो करना चाहिए। एक लैक ऑफ गाइडेंस वो फील करते हैं कि प्रॉपर उनको तरीका नहीं पता है और कॉन्फिडेंस नहीं आता तैयारी करते हुए। तो ऐसे कैंडिडेट्स जो एक तरीके से फ्रेशर्स हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए नई तैयारी शुरू करना चाहते हैं या जिन्होंने अभी हाल ही में तैयारी शुरू की है और उनको किसी तरीके से तैयारी से रिलेटेड, अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड डाउट्स हैं, तो ये वीडियो हमारा ऐसे कैंडिडेट्स के लिए है। इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे उन सारे स्टेप्स को जो स्टार्ट से लेकर सिलेक्शन तक के लिए आपकी ज़रूरी होते हैं कि हमें किन बातों का ध्यान रखना है, किस तरीके से हम तैयारी करें कि जिससे हम इंग्लिश सब्जेक्ट की वजह से फेल ना हो, हमारे अच्छे मार्क्स आएँ, इम्प्रूवमेंट हो और हमारा ये जो प्रोसेस है ये सक्सेसफुली कंप्लीट हो और हमारा अल्टीमेटली सिलेक्शन हो जिस एग्ज़ाम के लिए हम तैयारी कर रहे हैं उसमें। तो आज ये शुरुआत करते हैं कुछ पॉइंट्स जिनमें हम इस पूरे लेक्चर को डिवाइड कर रहे हैं। सबसे पहला, how to start preparation, preparation की शुरुआत कैसे करें। दूसरा, सेल्फ स्टडी या कोचिंग। ये भी कई बार बच्चों को रहता है कि हम सेल्फ स्टडी से पढ़ें या फिर कोई गाइडेंस प्रोग्राम, कोई कोचिंग प्रोग्राम देखें। उसके बाद में how to prepare for the exam, कि अब हमारे प्रिपरेशन के स्टेप्स क्या हों, किस तरीके से हम ये जान पाएँ कि जो हम प्रिपेयर कर रहे हैं ये हमारा सही डायरेक्शन में जा रहा है कि नहीं जा रहा है। How to prepare for the exam, कौन सी बुक्स पढ़ें, ये बच्चों में बहुत कंफ्यूजन रहता है कि हम लर्निंग के लिए कौन सी बुक्स को फॉलो करें, प्रैक्टिस के लिए कौन सी बुक्स को फॉलो करें, कौन सी बुक्स अच्छी हैं, किनका कंटेंट अच्छा है, किनके एक्सप्लेनेशंस इंटरप्रिटेशंस अच्छे हैं, किनके क्वेश्चंस का लेवल अच्छा है, ये सारी चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे किन बुक्स को आप फॉलो कर सकते हैं पढ़ते समय। और डूज एंड डोंट्स, कि तैयारी करते समय हम किन बातों का स्पेशल ध्यान रखें और क्या काम करें और क्या ना करें, जिससे कि हमारी जो प्रिपरेशन है ये प्रोसेस अच्छी रहे, स्मूथ रहे, इफेक्टिव हो, रिजल्ट ओरिएंटेड हो। तो आज ये शुरुआत करते हैं। सबसे पहला है how to start preparation.
कि भाई हमने ग्रेजुएशन कर लिया है या हम अंडर ग्रेजुएट हैं या जो भी है, हम अब कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी करना चाह रहे हैं, तो हम सबसे पहले क्या करें, शुरुआत कहाँ से करें? तो दिमाग में आता है कि कोई यूट्यूब पे चैनल देख लीजिए, कोई आसपास में घर के आसपास में कोई कोचिंग हो वो देख लीजिए, किसी से हम पूछते हैं, सलाह लेते हैं। यही होता है तरीका, शुरुआत ऐसे ही होती है, किसी से हम एडवाइस लेते हैं, किसी को बताते हैं कि भाई हम ऐसा करना चाहते हैं, तो फिर लोग हमें सलाह देते हैं। ये तैयारी का मुझे लगता है पहला स्टेप ज़्यादातर लोगों का जो कंपटीशन के लिए तैयारी शुरू करते हैं उनका होता है। हालांकि यहाँ पर एक बड़ी काम की चीज़ है जिसको हम ओवरलुक कर जाते हैं, कैंडिडेट्स अक्सर उसको ओवरलुक कर जाते हैं और पहला स्टेप ही उनका गलत हो जाता है। इंग्लिश में प्रोवर्ब है to put the best foot forward, कि शुरुआत इंप्रेसिव होती है, शुरुआत अगर इफेक्टिव होती है तो फिर उसका अंजाम भी अच्छा होता है। हम शुरुआत में कई बार गड़बड़ कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको समझाना चाहूँगा कि जब भी आप किसी एग्जाम के लिए तैयारी शुरू करें, आप किसी से भी सलाह लें, अपने बड़े भाई बहन से सलाह ले सकते हैं, किसी फ्रेंड से सलाह ले सकते हैं, किसी से भी, अपने टीचर से सलाह लीजिए, लेकिन उससे पहले एक काम आपको खुद करना चाहिए। क्या काम? Purpose and assessment. आपने ऐसा डिसाइड किया कि मैं सीजीएल के लिए तैयारी करूंगा, या मैं सीपीओ के लिए तैयारी करूंगा, या मैं एनडीए एग्जाम दूंगा, या मैं सीडीएस दूंगा, या जो भी एग्जाम मैं फिलहाल में दूंगा, तो उसको किसी दूसरे के साथ डिस्कस करने से पहले, किसी और को ये बात बताने से पहले कि मुझे इंग्लिश की तैयारी करनी है, कैसे करूं, कौन सी बुक्स पढ़ूं, क्या करूं, क्या नहीं करूं, ये सारी चीज़ें किसी से पहले, किसी से पूछने से पहले आप तैयारी करने का पर्पस क्या है ये जानिए कि भाई हम तैयारी क्यों करें, क्या पर्पस है हमारा तैयारी करने का। ये बड़ा सा अजीब सा क्वेश्चन लगता है, पहली बार हम सुनते हैं कि भाई पर्पस तो एग्जाम हो गया, सबको लगता है कि पर्पस तो एग्जाम है, एग्जाम देना है इसीलिए तैयारी करनी है। लेकिन आप सोचिए क्या वास्तव में ऐसा है? क्या हम इसलिए तैयारी करते हैं कि हमें एग्जाम देना होता है? जितनी गहराई होगी हमारी सोच में उतना ही अच्छा हमें रिजल्ट मिलेगा। क्या वास्तव में हम इसलिए तैयारी करते हैं कि हमें एग्जाम देना है? थोड़ा सा और सोचेंगे तो दिमाग में आएगा नहीं नहीं, ऐसा नहीं कि हमें एग्जाम देना है इसलिए हम तैयारी कर रहे हैं, हम तैयारी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि एग्जाम को पास भी करना है। तो ऐसा दिमाग में आएगा कि एग्जाम पास करना है, ये हमारा पर्पस है तैयारी करने का। और थोड़ा सा सोचेंगे तो दिमाग में आएगा कि नहीं, ये सब्जेक्ट जो है मुझे पता है कि इसमें मैं थोड़ी सी मेहनत करूँगा तो इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा कर लूँगा। तो ये मेरा मतलब मेरे लिए ये सब्जेक्ट अपॉर्चुनिटी है। इंग्लिश मेरी अच्छी है, थोड़ी सी मैं मेहनत और करूँगा तो इसमें मैं फुल मार्क्स ला सकता हूँ। तो सिलेक्शन में ये सब्जेक्ट मेरी मददगार मतलब मेरी मदद करेगा, इसलिए मुझे इसकी तैयारी करनी है क्योंकि इसमें मुझे कॉन्फिडेंस है। किसी को लगता है कि नहीं, इंग्लिश मेरा एकिलीज हील है, मैं इंग्लिश की वजह से ही फेल हो जाता हूँ, इंग्लिश की वजह से ही मैं रह जाऊंगा एग्जाम में पास होने से, तो इसलिए मुझे तैयारी करनी है। तो आप जब ढूंढेंगे तो आपको पर्पस नजर आएंगे कि भाई ये सब्जेक्ट मेरा कमजोर है इसलिए मुझे इसमें अच्छा होना है, नहीं तो मैं इसकी वजह से फेल हो जाऊंगा, इसलिए मुझे तैयारी करनी है। ठीक है, या हमें ये लगता है कि ये सब्जेक्ट जो है मेरा, ये मेरा अच्छा है, इसमें मैं अगर तैयारी करूंगा, इसमें दो घंटे भी पढ़ूंगा तो बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट होगा, बाकी जिस किसी दूसरे सब्जेक्ट में तैयारी करूंगा तो, तो मैं इस पर ज़्यादा ध्यान दूंगा क्योंकि इससे कंफर्म हो जाएगा मेरा सिलेक्शन। तो जब सबसे पहले आपको ये पता लगाना है कि आप ऐसा कर क्यों रहे हो या आप ऐसा करना चाहते क्यों हो, तो जैसा कि मैंने आपको बताया पर्पस वेरी करते हैं, इंडिविजुअल के पर्पस एक होते हैं, एक हजार इंडिविजुअल्स का पर्पस एक नहीं हो सकता, सबका पर्पस अलग-अलग होता है and we should be aware of the purpose that we are preparing for, जिसके लिए हम तैयारी कर रहे हैं वो हमें पता होना चाहिए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आपका पर्पस ये हो सकता है इंप्रूवमेंट, कि ये सब्जेक्ट आपका अच्छा है, इसमें आप थोड़ी सी तैयारी कर लोगे तो इंप्रूवमेंट बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जिससे आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। दूसरा ये हो सकता है कि ये सब्जेक्ट जो है वो आपका कमजोर सब्जेक्ट है, ये आपकी वीकनेस है, तैयारी नहीं करोगे तो इसी सब्जेक्ट की वजह से सिलेक्शन रह जाएगा। ठीक है, और बाकी लोगों के दूर दराज के भी होते हैं, मतलब इन दोनों में से कोई एक पर्पस आपका होना चाहिए जब आप गहराई से सोचेंगे तो। बाकी कुछ लोग होते हैं उनका तो पर्पस होता है एग्जाम, एग्जाम देना है, ठीक है। कुछ का पर्पस होता है to pass the exam, exam pass करना है। कुछ का पर्पस होता है, भोले वाले कुछ कैंडिडेट्स होते हैं कि भाई हमने तो फॉर्म भरा है तो इसलिए हमें तैयारी भी करनी है, एग्जाम भी उनके दिमाग में नहीं है। तो जब आप तैयारी शुरू करते हैं तो आप ये सोचो आप क्यों कर रहे हो तैयारी। जितना, जितना ज्यादा आप अपने क्लैरिटी, जितनी ज्यादा आपको पर्पस की होगी, चांसेस हैं कि आपकी प्रिपरेशन उतनी अच्छी होगी, इफेक्टिव होगी, टाइम कम वेस्ट होगा, फेलियर्स कम होंगे और पहले अटेम्प्ट में ही सफल होगे। तो सबसे पहले हमें ये जानना है कि हम किस लिए तैयारी कर रहे हैं।
जान लिया कि भाई इंग्लिश हमारा अच्छा सब्जेक्ट है, इसमें हम थोड़ी सी और तैयारी कर लेंगे तो इंप्रूवमेंट बहुत ज़्यादा कर लेंगे और हम सिलेक्शन गारंटी कर देंगे। या इंग्लिश मेरा ख़राब सब्जेक्ट है, अगर मैं तैयारी नहीं करूँगा तो मैं इसकी वजह से फेल हो जाऊँगा, मेरी सारी मेहनत पानी में चली जाएगी, इसलिए मुझे इसकी तैयारी करनी है। ठीक है, अब आते हैं दूसरे स्टेप पे, असेसमेंट। आपने पर्पस अपना जान लिया, अब असेसमेंट करना है कि जिस एग्जाम की अब मैं तैयारी करने वाला हूं उस एग्जाम का लेवल क्या है, उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, कितने क्वेश्चंस आते हैं, उनका लेवल क्या होता है। ये काम भी आपको अपने आप ही करना है, किसी से पूछना नहीं है कि लाओ वीडियो देख लेते हैं यूट्यूब पर, नहीं, ऐसा नहीं करना है, किसी से पूछना भी नहीं है। प्रीवियस ईयर का पेपर लीजिए, बुक्स भी आती हैं, ऑनलाइन अवेलेबल होते हैं, प्रीवियस ईयर के पेपर्स डाउनलोड कीजिए, तीन कम से कम या पांच, मैं पांच आपको प्रीवियस ईयर के पेपर्स कहूंगा, ठीक है। पांच आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स को डाउनलोड कीजिए, प्रिंट वगैरह कहीं से उनके निकलवा सकते हैं, और उनको अपने आप एक बार अटेम्प्ट करके देखिए, और देखिए उसमें से कितने क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनको आप सॉल्व कर देते हो कॉन्फिडेंस के साथ में, मुझे पता ही है मैंने सही किया। कितने ऐसे हैं जो आप कर देते हो लेकिन आपको लगता है कि सही हो गए, ये नहीं आपको पता कि मैं सही हूं, आपको लगता है कि हाँ सही कर दिया होगा मैंने। और कितने ऐसे हैं जो आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आए, ऊपर से निकल गए। तो सबसे पहले ये असेसमेंट अपने आप कीजिए, बिना किसी को बताए, बिना किसी पर्सन को इन्वॉल्व किए, अपने आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स डाउनलोड कीजिए और उनको अपने आप बैठ के अटेम्प्ट कीजिए, और देखिए कि उन एग्जाम, उन क्वेश्चन पेपर्स में कितने क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि आप सॉल्व करते समय ही जान जाते हो कि ये मैं सही कर रहा हूँ। कितने ऐसे होते हैं जो आप सॉल्व तो कर देते हो, लगता है कि सही होंगे, लेकिन फिर वो होते हैं नहीं होते वो बात की बात है। और कितने ऐसे हैं जो समझ में नहीं आते, ऊपर से ही चले जाते हैं। तो ये असेसमेंट खुद को करना है। ऐसा करने से हम दो चीजों के असेसमेंट कर लेंगे, एक तो असेसमेंट ऑफ सेल्फ खुद का, और एक असेसमेंट ऑफ द सब्जेक्ट. तो एक तो हमें सब्जेक्ट का भी असेसमेंट हो जाएगा कि जिस सब्जेक्ट की हम तैयारी कर रहे हैं, ये सब्जेक्ट उस एग्जाम में जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं किस लेवल की नॉलेज डिमांड हमसे करता है। और जब आप क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करोगे तो आपको भी पता चल जाएगा कि अभी आपका स्तर क्या है। कि अभी अगर 100 क्वेश्चंस हैं, 100 क्वेश्चंस हैं क्वेश्चन पेपर में, तो आपने 20 क्वेश्चन या 30 क्वेश्चन सॉल्व करते समय ही जान गए थे कि आप सही कर रहे हो। 20-30 क्वेश्चन ऐसे थे जो आपने सॉल्व तो कर दिए बट आपको पता नहीं था कि सही होंगे कि नहीं होंगे, वो बाद में देखना पड़ा। और कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी थे 20-30 तो सीधे सर के ऊपर से चले गए, पकड़ में नहीं आए।
तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपका स्तर क्या है और किस स्तर तक आपको जाना है। तो अपना असेसमेंट करना है और सब्जेक्ट का असेसमेंट करना है। तो स्टार्टिंग आपको यहाँ से करनी है। अभी यहाँ पे किसी पर्सन का रोल नहीं है, यहाँ पे केवल आप हो और आपके अपने डिसीजंस हैं। कोई अंकल, कोई फ्रेंड, कोई पड़ोसी, कोई टीचर, अभी किसी का रोल नहीं है। ये दो काम आप सबसे पहले खुद करें। और ऐसा करने के बाद जब आपको कॉन्फिडेंस आए असेसमेंट करने से कि ठीक है, मान लो सौ क्वेश्चंस हैं, हमसे चालीस ही सॉल्व हुए, तीस ही सॉल्व हुए, लेकिन ये बाकी भी हैं जो इतने कोई मुश्किल नहीं है, तैयारी करेंगे तो हो जाएगा। मतलब खुद पे भरोसा आए, लगे कि नहीं मैं कर लूंगा, ऐसा भी नहीं है कि इम्पॉसिबल है। तो जब ये लगे कि नहीं कर लूंगा तो आ जाओ आगे, आगे बढ़ते हैं फिर। अब जब हमें ये पता चल गया कि ठीक है, सौ में से भले ही मेरे तीस क्वेश्चन ही सही हुए, पैंतीस क्वेश्चन ही सही हुए, चालीस क्वेश्चन ही सही हुए, लेकिन जो बाकी बचे हुए भी पचास साठ क्वेश्चन है वो कोई ऐसे क्वेश्चंस नहीं है कि अगर मैं छः महीने मेहनत करूं, चार महीने मेहनत करूं तो मुझसे होना, मैं कर लूंगा उनको। खुद पे इतना भरोसा आए कि मैं कर सकता हूँ, थोड़ी सी गाइडेंस मिल जाएगी, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम दूंगा, थोड़ा सा मदद लूंगा तो ये भी मेरे से हो जाएगा। तो जब आप ऐसा डिसीजन ले लो, आप कर दो तैयारी शुरू। आप तैयारी शुरू करेंगे तो हम कैसे करें? सेल्फ स्टडी करें क्या बुक्स ले आए, कोई यूट्यूब चैनल ज्वाइन करें, खुद से स्टडी करें, या कोई कोच ढूंढें, किसी की गाइडेंस देखें। तो तरीके देखिए तैयारी के यही हो सकते हैं, तैयारी के तरीके यही हो सकते हैं। एक तरीका तो हो सकता है कि आप सेल्फ स्टडी कर लीजिए, दूसरा तरीका हो सकता है आप कोई कोचिंग वगैरह ले लीजिए, प्री पेड, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मतलब किसी भी, ठीक है। और दूसरा तरीका होता है कि नहीं, हाइब्रिड मोड में जाइए। हाइब्रिड मोड में जाने का मतलब ये होता है कि सेल्फ स्टडी भी कीजिए और, और कहीं से हल्का फुल्का गाइडेंस भी देख लीजिए। मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये, ठीक है। देखो, हम लोगों को पता है कि काफी ऐसे कैंडिडेट्स होते हैं जो बिना प्रिपरेशन के, सॉरी मैं गलत वर्ड कह गया, बिना प्रिपरेशन नहीं, बिना कोचिंग के सिलेक्शन लेते हैं।
SSC exams, bank exams, defence exams में तो होते ही है। यूपीएससी के एग्जाम्स में भी आप पढ़ते होंगे, हर साल जब यूपीएससी का रिजल्ट आता है तो इस तरीके की खबरें, न्यूज़ आती हैं प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कि फला कैंडिडेट ने बिना कोचिंग के यूपीएससी क्लियर किया, होता है। तो एनडीए सीडीएस क्लियर करने वाले तो काफ़ी होते हैं, एसएससी एग्जाम्स क्लियर करने वाले भी काफ़ी होते हैं जिन्होंने सेल्फ स्टडी से ही अपना एग्जाम क्लियर कर लिया। तो ऐसा नहीं है कि एग्जाम क्लियर करने के लिए, सिलेक्शन के लिए कोचिंग कोई अनिवार्य चीज़ है कि नहीं भैया ये तो मैंडेटरी है, करने करना है, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आप मानिए, काफ़ी कैंडिडेट सिलेक्शन लेते हैं बिना किसी कोचिंग के, वो सेल्फ स्टडी से ही, उनको अवेयरनेस है, उन्होंने अपना असेसमेंट कर रखा है, उनको अपना पर्पस क्लियर है, उनको अपनी वीकनेस अपनी स्ट्रेंथ्स पता है, तो उनको अपनी वीकनेस स्ट्रेंथ पता है, वो उसको अपने आप ही ठीक कर लेते हैं सेल्फ स्टडी से। तो वो सेल्फ स्टडी से ही उन्होंने अपना काम कर लिया, कोई उनको जरूरत नहीं हुआ किसी कोचिंग वगैरह की। काफी होते हैं वो अपना कोचिंग लेते हैं, कोचिंग से उनका सिलेक्शन होता है, कोचिंग के भरोसे होते हैं। हालाँकि यहाँ पर मैं एक चीज आपको बताऊंगा, अगर सेल्फ स्टडी करने वाले सौ लोग हैं और कोचिंग लेने वाले सौ लोग हैं, तो जो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स का रेशियो होगा ना, वो सेल्फ स्टडी करने वालों का ज़्यादा होगा, कोचिंग वालों का उतना नहीं होगा। ये बात आप मेरी सोचेंगे थोड़ा टाइम देकर, हो सकता है अभी आपको ना समझ में आई हो या आपको कुछ लगा हो ऐसा कि मैं अटपटा कह रहा हूँ, जब आप ध्यान दोगे तो बात आपको समझ में आएगी। रेशियो सेल्फ स्टडी करके सिलेक्शन पाने वालों कैंडिडेट्स का, उसमें सफल कैंडिडेट्स का ज़्यादा होता है। तीसरा तरीका हाइब्रिड, कि हम अपने सब्जेक्ट को दोनों तरीके से तैयार करेंगे, हम तैयारी में दोनों तरीकों का यूज करेंगे, हम सेल्फ स्टडी भी करेंगे और हम कोचिंग भी लेंगे। हर एक सब्जेक्ट के में आप किसी भी सब्जेक्ट का सिलेबस लेंगे तो हर एक सब्जेक्ट के सिलेबस में कुछ ऐसा पार्ट जरूर होता है जिसके लिए हमें कोई कोच या कोई गाइड की जरूरत नहीं होती है, हम सेल्फ स्टडी से उसको कर सकते हैं। अगर हम इंग्लिश सब्जेक्ट की बात करें तो इंग्लिश सब्जेक्ट में जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो जैसे ग्रामर है, वोकैब है और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, ये तीन सेक्शंस में सब्जेक्ट डिवाइडेड है। इसमें हर एक सेक्शन में, चाहे वो आपका ग्रामर हो, चाहे वोकैब हो और चाहे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, हर एक सेक्शन में ऐसे पार्ट्स हैं जिनकी आप तैयारी अपने आप बुक्स पढ़ के कर सकते हो। कैसे कर सकते हो अभी मैं आगे इसी वीडियो में डिस्कस करूंगा। उनके लिए आपको कोई यूट्यूब चैनल ज्वाइन करने की, किसी टीचर का कोर्स लेने की, किसी को फॉलो करने की कोई जरूरत नहीं होती। आप बस बुक्स उठाओ, वो अपने आप हो जाएगा।
उस पर मैं एक डिटेल आपको अभी हल्की सी एक आउटलाइन दूंगा, फिर हम डिटेल में भी उसको डिस्कस कर लेंगे। तो एक तरीका तैयारी का हो गया कि हाइब्रिड मोड में हम तैयारी करेंगे कि अपने सिलेबस का कुछ सब्जेक्ट तो हम अपने आप करेंगे। अपने आप तैयारी करने से हमारा समय बचता है, अपने आप तैयारी करने से हमारा लर्निंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है, बजाय कि कोई हमें बताए और कोई चीज़ हम अपने आप सीख जाएं। तो अगर हम कुछ अपने आप सीखते हैं, अपने आप समझते हैं, तो हमारा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस होता है, वो जिंदगी भर हमें याद रहता है और हम दूसरों को भी समझा सकते हैं, बता सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई और हमें समझाएगा, बताएगा, तो हो सकता है हम समझ जाएं, याद कर लें, लेकिन दूसरे को हो सकता है हम ना समझा पाएं, क्योंकि वो सेकेंड हैंड एक्सपीरियंस है। तो जो हम अपने आप सेल्फ स्टडी से सीख सकते हैं, अपने आप जो सिलेबस का पार्ट हम कवर कर सकते हैं सेल्फ स्टडी से, वो हमें सेल्फ स्टडी से ही करना चाहिए। क्योंकि मैंने आपको बताया कि इनमें रेशियो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स का ज़्यादा होता है। तो जो आप सेल्फ स्टडी से कर सकते हो वो आपको सेल्फ स्टडी से ही करना चाहिए। लेकिन फिर हमें पता है सिलेबस का कुछ पार्ट ऐसा भी होता है कि जो सेल्फ स्टडी से नहीं हो पाएगा, उसके लिए हमें उसमें कंफ्यूजन में बहुत आते हैं। कोई ऐसे टॉपिक्स हैं, कोई ऐसे चैप्टर्स हैं जो हमें बड़ा डिस्टर्ब करते हैं, जिनमें बड़ी परेशानी होती है, लाख बार पढ़ के देख लिया लेकिन फिर भी कंफ्यूजन खत्म नहीं हो रहे हैं। तो वहाँ पर फिर कोई कोच या कोई गाइड जो कॉम्पिटेंट हो, जो सक्षम हो आपको वो टॉपिक्स क्लियर कर पाने में, फिर वहाँ पे मदद ले लेनी चाहिए। पेड हो, फ्री हो, जैसी भी हो, लेकिन फिर मदद लेनी चाहिए। तो इस तरीके से जुडिशली सबसे पहले हमें डिसाइड करना है कि हमारे प्रिपरेशन का मोड क्या होगा। मैं रिकमेंड करूंगा हाइब्रिड मोड, कि अपने सिलेबस को देखिए और देखिए सिलेबस में क्या है जो आप अपने आप पढ़ के कवर कर लोगे और क्या है जिसके लिए आपको किसी की मदद की जरूरत पड़ेगी। तो इस तरीके से हमें ये सेल्फ स्टडी या फिर कोचिंग में से ये डिसाइड करना। फिर आ गया how to prepare for the exam. अब भाई हमने डिसाइड कर लिया कि हम सेल्फ स्टडी से करेंगे या हम कोचिंग से करेंगे या हम हाइब्रिड मोड में करेंगे। हमने ये डिसाइड कर लिया कि हमारे सिलेबस का इतना पार्ट हम करेंगे सेल्फ स्टडी से, इतना पार्ट हमें करना पड़ेगा कहीं ना कहीं कोचिंग से। ठीक है, तो अब ये डिसीजन हो गया, अब हमें इस पर आगे बढ़ना है। तो अब हम आगे बढ़ेंगे तो अब हमारे स्टेप्स ऑफ प्रिपरेशन क्या हो। तो स्टेप्स ऑफ प्रिपरेशन के लिए मैं आपको बताऊं, बहुत आसान है। देखिए, सबसे पहले steps of preparation, learn, revise, practice, repeat till the exam. बस ये करना है और कुछ नहीं करना, ठीक है, ये ही करना है। सबसे पहले सीखिए, फिर जो सीखा है उसका रिवीजन कीजिए, जिसका रिवीजन किया है थोड़ा सा उसको प्रैक्टिस करके भी देख लीजिए, और फिर ये सब रिपीट कर दीजिए, ए बी और सी। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो धीरे धीरे इनमें से एक एक पार्ट कम होता जाएगा। तो जो आपने कैटेगराइजेशन अपने सिलेबस का किया है कि सिलेबस में ये चीज़ें मैं अपने आप पढ़ूंगा, सेल्फ स्टडी इनकी करूंगा और ये मैं कहीं कोचिंग से करूंगा, ठीक है। तो जो आप सेल्फ स्टडी से करेंगे सिलेबस या जो आप कोचिंग से करेंगे सिलेबस, उसमें जो पार्ट आपको तैयार करना है सबसे पहले उसको सीखिए। जैसे कोई टॉपिक ले लेते हैं, मान लीजिए हमने टॉपिक ले लिया मॉडल वर्ब्स, ठीक है, तो भाई हमारे सिलेबस में मॉडल वर्ब्स हैं, हमें मॉडल वर्ब सीखनी है। अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कहाँ आएगी, सेकंड फॉर्म कहाँ आएगी, थर्ड फॉर्म कहाँ आएगी, वो तो हम अपने आप पढ़ के सीख जाएंगे। वो तो हमें पता है कि हैज have के साथ थर्ड फॉर्म आती है, उसके साथ उसके लिए तो हमें कोचिंग नहीं लेनी है। Do does के साथ फर्स्ट फॉर्म आती है, उसके लिए भी हमें कोचिंग नहीं लेनी है। कैन के साथ फर्स्ट फॉर्म आती है, इसके लिए भी हमें कोचिंग नहीं लेनी है। लेकिन जो मॉडल वर्ब्स के यूजेस हैं, कहाँ कैन आएगा, कहाँ मे आएगा, कहाँ can have plus third form आएगी, कहाँ can be plus I N G form आएगी, कहाँ मे आएगा, कहाँ माइट आएगा, है ना। तो ये चीजें कहाँ विल आएगा, कहाँ शैल आएगा, तो ये चीजें हमें सीखनी है। तो सबसे पहले इनको सीखिए। अगर ये आपके सेल्फ स्टडी वाले पार्ट में तो सेल्फ स्टडी से सीखिए अपना बुक से, कोचिंग वाले पार्ट में तो कोचिंग से सीखिए। देखिए जहां पर आप जा रहे हैं वहां पे सर जी पढ़ाते हैं कि नहीं पढ़ाते हैं, सर जी मैडम जी जो भी खैर, ठीक है। तो वहां पे पहले सीखिए उसको, टॉपिक को। प्रैक्टिस नहीं करनी है, शुरुआत प्रैक्टिस से नहीं करनी है। ज्यादातर कैंडिडेट्स हमारे गलती ही कर देते हैं कि उनको जब सीखना होता है तो वो प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं। उनको एक असाइनमेंट पकड़ा दिया गया और बस ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन, वो कोई अनसंट तरीका बता दिया और उसका क्वेश्चन का आंसर याद करवा दिया। नहीं नहीं, ये नहीं करना है, ये टाइम की वेस्टेज है। ये आप अपने साथ जाती कर रहे हो, अपना समय बर्बाद कर रहे हो। सबसे पहले उसको सीखो, उसके कॉन्सेप्ट्स, उसके बेसिक्स, उसके फंडामेंटल्स टॉपिक के। तो जो टॉपिक है पहले उस टॉपिक को सीखना है कि भाई ये टॉपिक है क्या, इसके फंडामेंटल्स क्या हैं, डेफिनेशंस क्या हैं, टाइप्स क्या हैं, बेसिक यूजेस क्या हैं, ठीक है, इसके एप्लीकेशंस क्या हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं। तो पहले वो हमें सीखना है। सीखने के बाद में फिर उसका एक बार रिवीजन करना है कि जो हमने सीखा है ये सब लॉजिकल है, कोई सिर पैर की बात तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है रूल रूल सारे लिखवा रहे हैं, क्या कुछ समझ वाली चीज भी है इसमें। तो उसका रिवीजन करना है। रिवीजन करते समय डाउट्स आएंगे, कंफ्यूजन्स आएंगे, उनको क्लियर करना है।
और फिर रिवीजन के बाद में प्रैक्टिस करके देखनी है। प्रैक्टिस के लिए कोचिंग वाले लोग होते हैं, ठीक है, तो उनके अपने असाइनमेंट्स होते हैं, आप उनसे प्रैक्टिस कर सकते हो। ऑनलाइन ऑफलाइन दुनिया भर के असाइनमेंट्स अवेलेबल होते हैं, एक्सरसाइजेज अवेलेबल होती हैं, आप उनको डाउनलोड करके उनकी प्रैक्टिस करके देख सकते हो। तो जो आपको लगे हाँ भाई इस टॉपिक के वो आपने प्रैक्टिस किया, वो कॉन्फिडेंस आ गया, अब सही होने लग गया, तो ठीक है, अच्छी बात है, आप आगे बढ़ सकते हो दूसरे टॉपिक पे। और नहीं तो रिपीट करो, फिर से पढ़ो, फिर से रिवाइज करो, फिर से प्रैक्टिस करो। तो बस इतना ही करना है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि इनमें से कोई स्टेप कम ना हो जाए। कई बार क्या होता है, हमारे कैंडिडेट सीधे यहीं पे जंप कर देते हैं, तैयारी शुरू करी और सीधे जाके कूद गए प्रैक्टिस पे। पहले दिन से प्रैक्टिस हो रही है उनकी, आखिरी दिन तक प्रैक्टिस ही हो रही है। सीखा क्या, उस सीखने में गड़बड़ क्या थी, उसका रिवीजन, उसमें डाउट्स कंफ्यूजन, उन्हें कुछ नहीं पता, सीधे प्रैक्टिस पे जाके कूद गए। ऐसा नहीं करना। सबसे पहले उस टॉपिक को आप सीखिए जो आपको सीखना है। फिर टॉपिक को सीखने के बाद में जो सीखा है उसका एक बार शांत दिमाग से बैठकर रिवीजन कीजिए कि जो हमने सीखा है ये सब लॉजिकल है, इसमें कोई बे-, बेसिर पैर की बातें तो नहीं है, कोई बेवकूफ़ी वाली बातें तो नहीं हमने पढ़ ली, कोई बेतुकी बातें तो नहीं पढ़ ली, क्या जो पढ़ा वो सब समझ में आया अच्छे से कि नहीं समझ में आया। तो उसका रिवीजन करना है, उसमें डाउट्स कंफ्यूजन्स निकलेंगे, उनको अपना लिख लेना है, उनको क्लियर करना है। और रिवीजन के बाद में फिर उस टॉपिक की प्रैक्टिस करनी है। और प्रैक्टिस के लिए ये नहीं कि जो सर जी या मैडम जी हमें असाइनमेंट देंगे बस हम वही करेंगे। हम अपने दिमाग से किसी भी बुक से प्रैक्टिस करेंगे उस टॉपिक की, किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से प्रैक्टिस करेंगे उस टॉपिक की, ऐसे प्रैक्टिस करनी है। और फिर उसको रिपीट करना है। रिपीट में धीरे धीरे आपके स्टेप्स कम होते जाएंगे। पहले आप पहले बार जब आप रिपीट करेंगे तो आपको ये तीनों ही स्टेप्स रिपीट करने पड़ेंगे। फिर धीरे धीरे लर्न वाला स्टेप हट जाएगा, रिवाइज और प्रैक्टिस वाला रिपीट करते रहना है, फिर रिवाइज वाला भी हट जाएगा, फिर सिंपल अपना प्रैक्टिस और रिपीट, प्रैक्टिस और रिपीट, मतलब प्रैक्टिस प्रैक्टिस ही करते रहनी है जब तक एग्जाम ना हो जाए, सिलेक्शन ना हो जाए तब तक। मतलब एक ऐसी हालत आ जाएगी फिर आपको बस प्रैक्टिस ही करनी है, क्योंकि आपने उस टॉपिक से रिलेटेड सब कुछ सीख लिया होगा, जो आपने सीखा होगा वो सबका रिवीजन करके सारे डाउट्स कंफ्यूजन क्लियर कर लिए होंगे। तो आपको लर्निंग और रिवीजन पर अब काम नहीं करना है, अब बस प्रैक्टिस पे ही काम करना है। प्रैक्टिस प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस की फ्रीक्वेंसी घट जाएगी। स्टार्टिंग में हम प्रैक्टिस करते हैं तो हमें वीकली करनी पड़ती है, फिर मंथली पे आ जाओगे, फिर ये हो जाएगा दो महीने में एक बार उस टॉपिक को भी प्रैक्टिस कर लेना है। तो इस तरीके से आपको अपनी प्रिपरेशन को इन स्टेप्स में डिवाइड करना है। फिर विच बुक्स टू फॉलो, कौन सी बुक्स को हम पढ़ने के लिए, कौन सी बुक्स को हम प्रैक्टिस के लिए फॉलो करें, ये क्वेश्चन बच्चों के दिमाग में आता है। अब यहाँ पे मैं पहले दो चीजें आपको बता देता हूँ, उसके बाद फिर बुक्स के नाम बताऊंगा।
मैं आपको, चूंकि मुझे बताना है तो मैं आपको कुछ बुक्स के नाम बताऊंगा जो मुझे पसंद है और जो मुझे लगता है कि जिनका इफेक्ट अच्छा है, कि जिन स्टूडेंट्स को मैंने रिकमेंड की पढ़ने के लिए और जिन्होंने उन बुक से तैयारी की उनका रिजल्ट अच्छा आया और उनका फीडबैक भी बहुत अच्छा है। मैं उन बुक्स को इसलिए रिकमेंड नहीं करता कि मुझे कोई इंटरेस्ट है, कि मुझे कुछ मतलब प्रॉफिट है, ऐसा कुछ भी नहीं है, दूर दूर तक नहीं है। केवल बुक्स अच्छी हैं, अच्छे कैंडिडेट्स को बहुत फायदा पहुंचाया है और मतलब काम किया है, तो वो मैं जरूर बताऊंगा। लेकिन फिर भी एक बात कह दूं, सारी बुक्स अच्छी होती हैं, कोई बुक खराब नहीं होती है। ये डिपेंड करता है कि बुक को जो पर्सन फॉलो कर रहा है उसकी अप्रोच क्या है। अगर मान लीजिए आपको कोई ऐसी बुक मिल गई जिसमें बहुत गलतियां हैं, हर पेज पे दो चार पांच गलतियां हैं, तो क्या फर्क पड़ता है? अगर आप समझते हुए बुक से प्रैक्टिस करोगे तो आप जान ही जाओगे ये गलत है, तो आप उसको सही कर लोगे, है ना। अगर आप प्रैक्टिस करते समय केवल क्वेश्चन और उसका आंसर याद कर लेते हो, समझते नहीं हो, दिमाग नहीं लगाते हो, तो कितनी भी अच्छी किताब हो आपको उससे क्या फायदा होना है? कोई फायदा नहीं होना। तो बुक अगर अच्छी है, आप अच्छे नहीं हो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बुक खराब है लेकिन आप अच्छे हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कहने का मतलब जिस पर्सन के पास वो बुक है उस पर्सन की अप्रोच क्या है बुक को पढ़ने या प्रैक्टिस करने की, इस पर डिपेंड करता है कि बुक अच्छी है खराब। तो अगर हम इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कोई भी बुक अच्छी या बुरी ही नहीं होती, अप्रोच अच्छी या बुरी होती है। पढ़ने वाले की मतलब अप्रोच जो है वो सही या गलत हो सकती है, बुक तो सही ही होती है जो भी होती है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये बात आपको मैंने पहले ही बता दी है। दूसरा, अब हम बुक्स की बात करेंगे, भाई फिर भी कौन सी बुक से पढ़ें? मुझे लगता है कि आज के टाइम में, पहले क्या था, बुक लिखना बड़ा काम होता था, भारी काम होता था, सभी लोग बुक्स नहीं लिख पाते थे। बुक्स लिखने वाले पर्सन अलग ही दिखाई पड़ते थे, वो ऐसा लगता था कि इस दुनिया के हैं ही नहीं, खोए खोए रहने वाले, कुर्ता पजामा पहनने वाले, आंखों पे मोटा चश्मा उनके लगा होता था, ठीक है, बिल्कुल सोशल टाइप के इंसान वो नहीं होते थे। ऐसे लोग बुक्स लिखते थे। उनकी बुक्स में दम भी होता था क्योंकि वो लोग बहुत गहराइयों से, बहुत गहरे विचारों से बुक्स लिखा करते थे। फिर अभी पिछले पाँच सात साल से, दस साल से एक तरीका आया, ठीक है, कि जो भी टीचर पढ़ाता है ऑनलाइन ऑफलाइन, सबकी अपनी अपनी बुक्स हैं, सबके अपने अपने पब्लिकेशन, ठीक है। दो चार लोग उन्होंने बिठाए, उनको कोई बुक्स वगैरह पकड़ा दी और कॉपी पेस्ट और फलाना ढिमकाना और खीसे निकालते हुए फोटो लगा के और सबकी बुक्स आ गई मार्केट में।
तो अब तो कोई भी बुक लिख रहा है, पढ़ाना आ रहा है नहीं आ रहा है, लेकिन बुक आ रही सबकी। तो बुक्स का बहुत बड़ा मतलब एक माया जाल है, आपको जो पसंद है अपना ले लो, अपनी प्रैक्टिस करो। अब क्योंकि मुझे बताना है बुक्स के नाम, तो मैं देखिए जो मैं आपसे कहूँगा कि आप ऐसे कर सकते हैं, एक तो एकेडमिक की बुक्स, ठीक है, स्कूल में जो चलती हैं बच्चों को पढ़ाई जाती हैं इंग्लिश की, वो बुक्स आप फॉलो कर सकते हैं। Wren and Martin high school English grammar, Wren and Martin high school English grammar, S P Bakshi objective general English by S P Bakshi, S P Bakshi ji की objective general English, objective general English by S P Bakshi, ठीक है। और एक है चेतनानंद सिंह जी की बुक है English is easy, BSc publication का टाइटल है, अगर अभी भी आता हो तो, English is easy by Chetnanand Singh ji, objective general English लिखना था, ठीक। ये बुक्स हैं जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा। हालांकि एक और बता देता हूं, fifth, any other that you like. मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये चार बुक्स नहीं पढ़ोगे या इनमें से कोई एक नहीं पढ़ोगे तो फेल हो जाओगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बहुत से लोगों ने ये बुक्स नहीं पढ़ी होती हैं, सिलेक्शन हो गया होता है। ये तो चलो मुझे बताना है तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मेरी नज़र में ये अच्छी किताबें हैं, इनका अपना एक लेवल है, क्वेश्चंस का एक लेवल है, ठीक है। कॉपी पेस्ट नहीं है किसी की, ओरिजिनल कंटेंट है, जेन्युइन कंटेंट है, लेवल है, तो इसलिए मैं इन बुक्स को कहता हूँ। आपको भी अच्छी लगे, समझ में आए तो आप पढ़िए, नहीं समझ में आए तो फिर ये पांचवा ऑप्शन है, अपनी मर्जी की कोई भी बुक पढ़ लीजिए। बुक्स तो हमारी भी आती हैं प्रैक्टिस के लिए, हमारी भी ग्रामर की बुक भी है, वोकैब की बुक भी है, कॉम्प्रिहेंशन की बुक भी है, हमारी बुक भी ले सकते हो अगर ये चारों ना समझ में आए तो। तो कुल मिला के एकेडमिक की बुक्स पढ़िए। एकेडमिक की बुक्स जब मैं कहता हूं तो मैं कहता हूं केवल seventh and eighth, seventh and eighth की प्राइवेट स्कूल्स की जो प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स होती हैं वो पढ़नी है।
अब यहाँ पर सोचने वाली बात होगी कि हमने सेवन्थ एट्थ की बुक से क्यों पढ़नी है, नाइन टेंथ की क्यों ना पढ़ लें। नाइन टेंथ में एनसीईआरटी की बुक्स आ जाती हैं, एनसीईआरटी का सिलेबस अप्लाई कर जाते हैं, ठीक है। उसमें गिने चुने चैप्टर्स होते हैं, उन पे गिने चुने टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, कोई बहुत ज़्यादा चैप्टर्स या बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस के लिए एक्सरसाइजेज नहीं होते उन चैप्टर्स में, इसलिए मैं उन बुक्स को रिकमेंड नहीं करता कि सेवन्थ एट्थ में ख़त्म कर दो कहानी। कोई बच्चा ऐसा है जिसकी इंग्लिश थोड़ी ज़्यादा ख़राब है, <laughs> ठीक है, तो वो सिक्स्थ की बुक से भी तैयारी शुरू कर सकता है। वैसे सेवन्थ एट्थ से करनी चाहिए, लेकिन आपको सही लगे तो आप सिक्स्थ की बुक से भी शुरुआत कर सकते हो। तो प्राइवेट पब्लिकेशन की जो बुक्स होती हैं वो थोड़ी महँगी होती हैं, ठीक है, लेकिन आप पुरानी बुक्स खरीद सकते हो किसी से, तो आधे रेट में मिल जाती हैं, आधी कीमत में मिल जाती हैं, तो आप पुरानी बुक्स खरीद सकते हो, उससे तैयारी कर लीजिए। लेकिन लीजिए प्राइवेट पब्लिकेशन की और सेवन्थ एट्थ की लीजिए केवल। उन बुक्स में बहुत चैप्टर होते हैं अच्छे अच्छे, उन चैप्टर्स के एंड में एक्सरसाइजेज होती हैं, fill in the blanks, crossword puzzle, crosswords, match the words, answer the questions, fill in the blanks, true false, इस तरीके की काफ़ी एक्सरसाइजेज होती हैं। ग्रामर की भी होती है, वोकैब की भी होती है, आरसी की भी होती है, तो प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। चैप्टर पढ़िए जो बुक में है, चैप्टर पढ़ने के बाद में चैप्टर पढ़ते समय उसमें कोई इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं तो उनको अपना अंडरलाइन कर लीजिए, अलग से उनकी लिस्ट बना लीजिए, तो वोकैब की तैयारी भी हो जाएगी, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की तैयारी भी हो जाएगी साथ ही साथ में। और बाद में चैप्टर खत्म होने पे जो एक्सरसाइजेस होती हैं, बहुत भरमार एक्सरसाइजेस होती हैं, उनको प्रैक्टिस कीजिए, एक एक एक्सरसाइज को कीजिए, कितना भी टाइम लगे लेकिन कीजिए। सेवन्थ एट्थ में दो इंग्लिश की बुक्स होती हैं, एक होती है रीडर और एक होती है ग्रामर, दोनों लीजिए, ग्रामर बुक भी लीजिए, रीडर बुक भी लीजिए और उनको रेगुलर स्टडी कीजिए, ठीक है। तो ये आपको करना है। बाकी Wren and Martin high school English grammar ultimate book, उसको कीजिए एक बार। रेन एंड मार्टिन एक बार आपने लगा दिया ना तो समझ लो आपका हो गया इंग्लिश का काम, ठीक है, फिर ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं रहेगी। तो रेन एंड मार्टिन है, ये दो बुक्स जो है वो लर्निंग के लिए, और फिर ये दो बुक्स एग्जाम्स के लिए, प्रैक्टिस का भी कंटेंट है इनमें, लर्निंग के लिए भी है। Objective general English by S P Bakshi, Arihant publication का टाइटल है, और English is easy by Chetananand Singh ji, ये बी एस सी पब्लिकेशन का टाइटल है। ये दो बुक्स अच्छी हैं। उसके बाद में आपका भी ध्यान रखा गया है, अपनी मर्जी से भी कोई बुक ले सकते हो, जैसा कि मैंने शुरुआत में बता दिया, सारी बुक्स अच्छी होती हैं। हमारी अपनी खुद की भी प्रैक्टिस बुक्स हैं, आप चाहो तो उनको भी प्रैक्टिस के लिए यूज़ कर सकते हो, अच्छी ही है मतलब, ठीक है। नाउ ये सारी बातें ठीक हैं।
एक मुझे लगता है आपको थोड़ा क्लैरिटी आई होगी, इससे अब आप सही डिसीजन अपनी तैयारी का ले पाओगे और अपनी तैयारी को एक सही डायरेक्शन में सही स्टेप्स को फॉलो करते हुए कर पाओगे। और अच्छी तैयारी करोगे, प्रोसेस अच्छी होगी तो रिजल्ट तो फिर अच्छा आएगा ही आएगा। अगर आप सही तरीके से तैयारी करेंगे, सही प्रोसेस फॉलो करेंगे तो उसका रिजल्ट भी सही ही आएगा, आपका सिलेक्शन होगा, आपका इम्प्रूवमेंट होगा, मार्क्स बढ़ेंगे, डाउट्स कन्फ्यूजन्स खत्म होंगे। तो अगर मार्क्स बढ़ते हैं, डाउट्स कन्फ्यूजन्स खत्म होते हैं, तो इसका मतलब हम सही तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। फिर भी कुछ miscellaneous type of to dos and don'ts, dos and don'ts की अगर हम बात करें कि भाई कुछ खास पॉइंट्स की ये करना है ये नहीं करना है, बात को ख़त्म करते हुए ये बात को ख़त्म करते हैं कि तैयारी करते समय और किन बातों का हम ध्यान रखें। तो मेरी तरफ से कुछ जो आपके लिए सजेशंस हैं वो ऐसे हैं। No haste, read a lot, note down, books not videos. एक फाइनल पॉइंट और मैं आपके साथ शेयर करूंगा, टीच और डिस्कस what you learn. अगर पॉसिबल हो, ठीक है, तो जो आप सीखते हो, if possible, इसीलिए मैंने बाद में कह दिया, अगर पॉसिबल हो तो जो आप सीखते हैं तैयारी करते हुए, चाहे सेल्फ स्टडी से या कोचिंग से, उसको डिस्कस कीजिए, उसको किसी को पढ़ाइए। मान ले जैसे अभी हम बात कर रहे थे मॉडल्स की, मान लीजिए आपको मॉडल्स मैंने पढ़ाया या किसी ने भी पढ़ाया एबीसीडी, आपने सेल्फ स्टडी से सीखा, तो जो आपने सीखा है अगर पॉसिबल हो, आपके घर में कोई छोटा भाई बहन हो, कोई दोस्त हो तैयारी कर रहा हो, कोई अड़ोसी पड़ोसी हो, तो उसको वो आप सिखाइए, ठीक है। नॉलेज शेयर भी हो जाएगी, आपका रिवीजन भी हो जाएगा, कॉन्फिडेंस भी आएगा कि अब तो मुझे इतना क्लियर हो गया कि मैं समझा भी सकता हूँ दूसरे को। तो जो आप पढ़ते हैं, जो आप सीखते हैं, अगर पॉसिबल हो तो उसको दूसरों को पढ़ाइए।
उसको दूसरों के साथ डिस्कस कीजिए, इससे बहुत फायदा होगा, सबसे ज़्यादा फायदा इसी से होगा वैसे, ठीक है। तो तैयारी करते समय जो कुछ खास बातें मैं आपसे चाहूँगा आप ध्यान रखें। पहली बात, कोई जल्दबाजी ना करें, ठीक है। जल्दी का काम शैतान का काम होता है, सभी लोगों को पता है, ठीक है। इंग्लिश में एक बहुत अच्छी प्रोवर्ब होती है, हालांकि प्रोवर्ब चाइनीज है, लेकिन अब चूंकि मुझे चाइनीज तो आती नहीं है तो मैं आपको इंग्लिश में ही बताऊंगा। Short cuts, short cuts cut you short. जल्दबाजी नहीं करनी है। अच्छा रिजल्ट चाहिए, गारंटेड रिजल्ट चाहिए तो प्रोसेस पे विश्वास कीजिए, शॉर्ट ट्रिक्स पे विश्वास मत कीजिए। शॉर्टकट्स कहीं नहीं ले जाते, बेवकूफ बनाने के लिए होते हैं, ठीक है। लेकिन बड़ा दुख होता है मुझे, और ये मैं आई रियली मीन इट, ऐसा नहीं कि मैं केवल डायलॉगबाजी के लिए कह रहा हूँ कि मुझे दुख होता है, मुझे वास्तव में बड़ा दुख होता है जब मैं देखता हूँ कि जो ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं, अंडर ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं, जो गवर्नमेंट जॉब्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, वो कई बार इतने गलत तरीके से पढ़ते हैं, उनका पढ़ने का तरीका इतना गलत है, निमोनिक्स याद कर रहे हैं, शॉर्ट ट्रिक्स याद कर रहे हैं, बेमतलब की बातें कोई टीचर कर रहे हैं। अब टीचर को तो बेवकूफ बनाना काम है तो वो तो बोलेगा, लेकिन तुम तो पढ़े लिखे हो, तुम दिमाग क्यों नहीं यूज करते? तो इतना बेवकूफी वाले तरीके से पढ़ते हैं, चुटकियों में सीखें, भूलना भूल जाओगे, और 10 मिनट में ये चैप्टर आपका गुलाम, और ये कॉन्सेप्ट है सब कॉन्सेप्ट्स का बाप, और फलाना नहीं है, तो बाहियात बातें करते हैं बहुत लोग, ठीक है। लोग करते हैं, समझ में आता है, क्योंकि उनका काम यही है बेवकूफ बनाना। लेकिन ये हमारे कैंडिडेट्स कैसे बन जाते हैं, मुझे इसका दुख होता है। वो बना रहे हैं बेवकूफ, इसका मुझे कोई दुख नहीं, समझ में आता है कि वो ऐसे ही इंसान है, वो बनाएंगे ही, उनका काम ही यही है। लेकिन जो लोग बन जा रहे हैं उनको देखकर, उनकी संख्या देखकर मुझे बड़ा दुख होता है कई बार कि क्या इनके माँ बाप ने इनको पढ़ाया लिखाया, क्या इन्होंने पढ़ने लिखने में 15 साल 20 साल अपने लाइफ के लगा दिए, क्या इन्होंने पढ़ने के लिए इतना रुपया खर्च किया, इतना समय खर्च किया, और ये 10-15 साल पढ़ने लिखने के बाद में क्या इनको इतना भी समझ नहीं आ पाया कि क्या तरीका सही है, क्या गलत है, क्या होगा इस देश समाज का। तो ये जो शॉर्टकट्स होते हैं, शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं, निमोनिक्स होते हैं, रूल्स होते हैं, ये बच्चों के लिए होते हैं। 5वीं, 6ठी, 7वीं, 8वीं, हद 8वीं क्लास के बच्चे के लिए होते हैं। आप 9वीं क्लास से आप पास कर लेते हो तो फिर आपसे अपेक्षा होती है कि आप बेसिक्स समझो, कॉन्सेप्ट समझो, फंडामेंटल्स समझो।
तब तैयारी आपकी अच्छी होगी। तो जल्दबाजी नहीं करनी है। सीखते समय आप जितना ज़्यादा समय दोगे उतना ही ज़्यादा समय आपका बचेगा एग्जाम में। कई बार मैंने देखा है कि कैंडिडेट सीखते समय बहुत जल्दबाजी में होते हैं। दो मिनट में एक क्वेश्चन करवाओ, एक मिनट में पचास क्वेश्चन करवाओ, इस तरीके की बेवकूफ़ी वाली बातें होती हैं। सीखते समय टाइम बचाना चाहते हैं। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जिस उम्र में आप लोग हो, इस उम्र में टाइम और पैसा बचाने की नहीं, इन्वेस्ट करने की चीज़ होती है। आपके पास एक रुपया है, उस एक रुपये को आप ऐसी जगह इन्वेस्ट कीजिए जहां पे वो वेस्ट ना जाए। ये समझदारी। आपके पास पाँच महीने का समय है तैयारी करने के लिए, उन पाँच महीनों को ऐसी जगह पे इन्वेस्ट कीजिए कि वो वेस्ट ना जाए। बचाया, बचाना नहीं है अभी, अभी उसका सदुपयोग करना है। तो जल्दबाजी ना करें। जल्दबाजी में केवल हम बेवकूफ़ बनते हैं, अपना समय, अपनी मेहनत और अपना पैसा बर्बाद कर लेते हैं और बेमतलब फिर एक दो बार फेल होकर डिमोरलाइज हो जाते हैं। गाड़ी हमारी ट्रैक से उतर जाती है। तो गाड़ी ट्रैक से ना उतरे, इसके लिए ध्यान रखना है कि जल्दबाजी नहीं करनी है। सीखते समय जितना धीरज के साथ में, जितना धैर्य के साथ में आप सीखेंगे, उतना ही आपका काम अच्छा होगा। संयम, पेशेंस है नहीं आज के टाइम में लोगों में। मैगी खाते हैं, दो मिनट में उनको चाहिए सब कुछ। तो धीरज बना के रखें, संयम, पेशेंस जो है वो बहुत ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। दूसरा, पढ़ने की आदत डालिए। इंग्लिश आपको सीखनी है, लैंग्वेज सीखनी है, ये केवल इंग्लिश की बात नहीं है, कोई भी लैंग्वेज आपको सीखनी है। आपको अरेबिक सीखनी है, आपको संस्कृत सीखनी है, आपको मैंडरिन सीखनी है, आपको फ्रेंच सीखनी है, आपको स्पेनिश सीखनी है, आपको उर्दू सीखनी है, आपको जो भी भाषा सीखनी है उसको पढ़ो, उसमें कविताएं पढ़ो, उसमें एसेज पढ़ो, उसके कहानियां पढ़ो, जो मन में आए पढ़ो, उस लैंग्वेज को पढ़ो। तो रीड अ लॉट। जैसे मैंने आपसे कहा कि सेवन्थ एट्थ में एक रीडर बुक होती है और एक ग्रामर बुक होती है, तो रीडर बुक में चैप्टर्स होते हैं, पोएम्स होते हैं, एसेज होते हैं, तो उनको पढ़ो। उसके अलावा आप कोई बुक ले सकते हो, कोई शॉर्ट स्टोरीज की बुक ले सकते हो, कोई मैगजीन ले सकते हो। तो न्यूज़पेपर अक्सर लोग पढ़ते हैं, हालांकि मैं न्यूज़पेपर के लिए मना करता हूँ, मेरी अपनी वजह है चीज़ों को देखने की, मुझे नहीं समझ में आता तो मैं न्यूज़पेपर के लिए तो मना ही कर देता हूँ कि मत पढ़ना, आपका मन करे तो वो भी पढ़ लो। कुल मिला के रीड अ लॉट। इंग्लिश सीखनी है तो इंग्लिश को पढ़ो, केवल ग्रामर की बुक से पढ़ने से इंग्लिश सीखनी होगी, कुछ और भी पढ़ो, ठीक है। जो भी आप पढ़ते हो, जो भी आप सीखते हो, उसको लिखने की आदत डालिए।
ये पीडीएफ वीडीएफ का बहुत बवाल है, माया जाल है, ये पीडीएफ ने बेवकूफ़ बहुत बनाया है दुनिया को। तो अपने हैंड रिटन नोट्स तैयार कीजिए। जब हम पढ़ते हैं और उसको हम लिखकर पढ़ते हैं तो वो जल्दी समझ में आता है, बेहतर समझ में आता है, हमारी मेमोरी में लंबे समय तक रहता है और उससे रिलेटेड डाउट्स कंफ्यूजन हमारे सामने तुरंत आ जाते हैं। अगर हम पीडीएफ से पढ़ेंगे तो ऐसा नहीं होगा। अगर हम पीडीएफ से पढ़ेंगे तो वो जो हम पढ़ेंगे वो हमें ज़्यादा समय तक याद भी नहीं रहेगा, ज़्यादा अच्छा समझ में भी नहीं आएगा, उससे रिलेटेड डाउट कन्फ्यूजन भी दिमाग में नहीं आएंगे। तो जो भी आप पढ़ते हैं कोशिश कीजिए उसको लिख कर पढ़िए, नोट्स बनाइए चीज़ के, जो हर एक चीज़ के ना बना पाए, एटलीस्ट जो आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है, कोई इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उसको जरूर लिख लीजिए, रिवीजन के लिए काम आएगा एग्जाम के समय। तो जो भी पढ़ते हैं उसको लिख कर पढ़िए, बुक्स साथ में रखिए, वीडियोज नहीं। ऑनलाइन का ज़माना आ गया, वीडियोज हमारे पास बहुत हैं, किताब एक नहीं है, ठीक है। तो हमें कोई छोटी सी चीज़ भी जाननी सीखनी है, हमें कंजंक्शन के टाइप्स तक सीखने हैं, तो हम यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे। अरे भाई क्या बेवकूफ़ी दे रहा है, बुक्स ले ले, रेन मार्टिन बुक है उसको खोल लो, उसमें पेज में देखो कहाँ पे दे रखे हैं कंजंक्शन, वहां जाके पढ़ लो। तो बुक्स पे फोकस लाइए, वीडियो से हटाइए। जब बहुत जरूरी हो तभी वीडियोस पे जाइए, नहीं तो जो चीजें आप अपने आप सीख सकते हो बुक से पढ़ के, उनको बुक्स से ही सीखिए। बुक्स की ओर वापस लौटो। ये वीडियोस पीडीएफ की दुनिया हमें पागल बना रही है बहुत ज़्यादा। हर एक चीज़ हमें वीडियोस और पीडीएफ से नहीं सीखनी है, जिसके लिए वो मैंडेटरी है वही सीखेंगे वीडियोस और पीडीएफ से, बाकी चीज़ें हम बुक से पढ़ के सीखेंगे। ये मेरी मतलब मेरा आग्रह है तुम लोगों से कि ऐसा करो। तो बुक्स पे फोकस कीजिए वीडियोस के बजाय। बाकी ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो भी आप पढ़ते हो, जो भी आप सीखते हो, उसको दूसरों को पढ़ाइए, दूसरों के साथ उसका डिस्कशन कीजिए, क्लैरिटी आती है। एक ही कॉन्सेप्ट को, एक ही क्वेश्चन को देखने के अलग अलग नज़रिए मिलते हैं। किसी चीज़ को जब आप जितनी बार पढ़ते हो, बार बार उसका रिवीजन करते हो, तो आपको उतना ही अच्छा समझ में आती है। उसी तरीके से जब आप उसको पढ़ाते हो, बार बार डिस्कस करते हो, तो उसमें और क्लैरिटी आती है, मास्टरी आती है। तो ये मेरी तरफ से कुछ आपके लिए सजेशंस थे कि आप इन बातों का ध्यान रख के, इन स्टेप्स का ध्यान रख के अपनी तैयारी कीजिए। इस तरीके से तैयारी करेंगे, थोड़ा समय लगेगा, समय लगता ही है अच्छे कामों में, तो थोड़ा समय लगेगा, लेकिन अगर आप धीरज बना के रखेंगे और सही प्रोसेस को फॉलो करेंगे, ट्रैक पर रहेंगे, तो आप निश्चित ही सफल होंगे। और ऐसा मेरी उम्मीद नहीं है, ऐसा ही होता है। प्रोसेस सही होनी चाहिए, प्रोसेस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो।
ये कैसा लगा आपको वीडियो, इससे क्या स्पष्टता आपको आई, क्या क्लैरिटी आई, कुछ और बाकी रह गया हो जो मैं ना डिस्कस कर पाया हूँ, ना कवर कर पाया हूँ इस वीडियो में, तो वो आप कमेंट करके बताइए। आने वाली वीडियोस में हम उस पर भी चर्चा करेंगे, उसका भी डिस्कशन करेंगे। और खूब अच्छे से पढ़िए। मेरा WhatsApp number 9911191959 है। इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप के थ्रू, मतलब व्हाट्सएप के द्वारा कांटेक्ट भी कर सकते हैं। कॉल ना करें, व्हाट्सएप मैसेज ही करें, मैं रिप्लाई कर ही देता हूँ देर सवेर। तो ये मेरा अपना पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। कुछ भी पूछना है तैयारी से रिलेटेड, एग्ज़ाम से रिलेटेड डिस्कशन करना है तो कर सकते हो। बाकी वीडियो कैसा लगा, क्या इससे फ़ायदा हुआ आपको, क्या कुछ ऐसा तो नहीं जो वीडियो में मैं कवर ना कर पाया हूँ, रह गया हो, तो ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आने वाले वीडियोज़ में उसको भी डिस्कस करेंगे। खूब पढ़िए, खूब बढ़िए। Thank you, bye bye.